कि अज़िए पिछली कुछ वीडियो से मेरे कुछ फॉल्लवर्स को यह दिकत थी कि मैं इंग्लिश मेरे वीडियो बना रहा हूं कि मैं अपसे उर्दु में वीडियो बनाओ ता कि मेरे यह लोकल फॉल्लवर्स उनको समझने में बहुत ज़्यदा असानी हो तो वेलकम बैक गाइस आज हम देखते हैं आज आजकल के दॉर्मन देखते हैं कि हर जगा पर सिर्फ एक रट दुन्या ने लगाई हूई है मशीन आजवा इंटेलिजेंस, देटा साइंस, रिसर्च और आज आज हम आपको दिखाएंगे कि what is the best platform to practice your machine learning and data science code, data science code और machine learning के लिए सबसे best platform कौन सा है, सबसे best platform दुनिया कौन सा यूस करती है, so guys let me show you guys कि how can we install anaconda on a windows 10 device, हम अब देखते हैं कि windows 10 device में anaconda कैसे इंस्टॉल किया जाता है, anaconda basically एक rust और और पाइथन के लिए IDE बनी ही है, जो के बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हमें data science और रिसर्च में, सबसे पहले आपको anaconda का setup दाउनलोड करना होगा, उसके लिए यह pre-requisite यह है कि आपको python आपके laptop में आपके machine में इंस्टॉल होनी चाहिए, so python आपने इंस्टॉल कर ली, आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं, उसमें में आपको यह बतायोगा python किसे इंस्टॉल कर सकते हैं, based on python version आप python 2.7 या python 3.7 इंस्टॉल कर ले, उसके बाद आप anaconda.com खोले website इसकी anaconda की, okay, this is the interface जो के बहुत ही प्यारा और यहाई थी खुबसेद interface है anaconda.com का, all you have to do is just go to download, आप download पे जाएं, डाउनलोड का पेज खुल जाएगा, यह देख लें कि anaconda में क्या क्या चीज़ें पाई जाती है, जूपीटर है, spider, numpy, scipy, numba, pandas, dars, bouquet, holovue, data shader, metaplotlib, learn, h2o.ai, tensorflow, konda, यह सब libraries by default, यह सब libraries, ids by default, anaconda distribution में pre-installed आती है, pre-built आती है, तो आपने यहाँ से यह डाउनलोड नी करना, नीचे आएंगे तो यहाँ पर दो आपके versions दिये हुए हैं, based on your python version, जो आपके वास मौजूद है, आप उन में से जो डाउनलोड करना चाहें, आप कर सकते हैं, मेरे पास 64-bit graphic downloader, तो मैं यह जो डाउनलोड करूंगा, लेकिन, but since I have already downloaded it, तो let's just cut the time, and let me show you, कि आप इसको use directly कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले थे का मसला यह नहीं होता कि आपने python install करना, python install कर ली, अब anaconda install करना कोई बड़ी बात नहीं है, देखें, सबसे बड़ा मसला यह होता है, कि anaconda है, python ने जो mostly programming language, programming IDEs है, उसमें एक complete set of procedure होता है, अगर आपने वो follow नहीं किया, तो आगे आपको जाके बहुत से मुश्किलात के सामने आएंगी, आपको बहुत से मुश्किलात दरपेश आ सकती है, के आपने हम यहां पे next कर दिया, simple बस हमने double click किया, open हो गया, उसके बाद हमने next किया, यूला हमने license agreement को agree कर लिया, and it is just for me, not for all users on this PC, आपने installation location कर ली, कोशिश करें, कोशिश करें, कोशिश करें, कोशिश करें, के destination folder जो हो, वही हो, वही drive हो, जिसमें आपकी windows installed है, उसके बाद आपने इसको जरूर क्लिक करना है, add anaconda to my path environment variable, यह आपने जरूर, जरूर, जरूर करना है, यहां पे बले लिखा हुआ है, not recommended, but आपने जरूर करना है, अगर यह आप installed नहीं होगा, तो आपका anaconda जो है, वो globally आप laptop पे access नहीं कर पाएंगे, सिर्फ और सिर्फ आप उसको एक particular drive से access कर पाएंगे, वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ कि कैसे, आपने install पे click कर दिया, next यह देखें, बहुत ही जल्दी install हो जाता है, very fast installation इसकी होती है, and anaconda completely install हो चुका है, although it takes much some time, क्योंकि आप देखेंगे, इसका बहुत सामान, बहुत सी चीज़ें, इसकी जो हो install होती है, आपके पूरे computer को यह jack कर लेती है, अपने अंदर, तो it takes some time, install होने के बाद, next पे click किया, आपका documentation पढ़ना चाहें, मुझे इस वक्त नहीं पढ़नी, इसकी documentation, तो मैं just finish, and your anaconda is installed, अब हम check कैसे करेंगे, कि anaconda install हो चुका है, हम simply cmd करेंगे, and रिखेंगे conda, अगर आपका anaconda install हो चुका होगा, सही तरीके से, तो conda command आपकी run हो जाएगी, अगर नहीं, तो यह आपकी command run नहीं होगी, अच्छा, अब हम देखते हैं, कि हम इसमें data science और वगरा use कैसे कर सकते हैं, यह देखें, यहाँ पर हमारा anaconda install हो चुका है, anaconda navigator, सबसे बड़ी चीज़ जो python के लिए हम यूज करते हैं, anaconda, वो हम jupiter notebook use करते हैं, भले आपका anaconda अगर आप खोलते भी तो it takes some time, जूपिटर notebook is something कि आप कहीं से भी वो खोल सकते है, जूपिटर notebook always आपके browser में open होती है, और anaconda और जूपिटर notebook का यह connection है कि अगर आपने python लिखना है, python का code करना है, anaconda में तो आप spider में भी कर सकते हैं, आप sype में भी कर सकते हैं, और data scientist जो होते हैं, वो mostly दुनिया भर में, anaconda और जूपिटर notebook जाए हो प्रिफर करते हैं, because it is most very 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 much user friendly, इसमें मैं आपको एक simple code चला के दिखा देता हूं, new किया, python 3 पे click किया, यह पूरा नया खुल गया, यह आपका root folder में चल लाए है, क्योंकि मैंने यहां direct root से open किया है, यह सब, first of all print command python की, hello, print hello and shift plus enter up, 7 plus click press करेंगे, तो आपका output दिखा देगा, okay guys, so this was all about how we can download and install anaconda and how we can start Jupyter Notebook on your windows 10 machine, so keep a link to keep synchronized to my page or synchronized to my channel, I will be sharing, I will share that how we can start data science in Jupyter Notebook through and spider, sci-fi and anaconda को भी मजीद अगली वीडियो में, so sort out करेंगे देखिंग क्या कर सकता है हमें, कैसे-कैसे help कर सकता है, and Jupyter Notebook हमें कैसे help कर सकता है, data science में, R में and machine learning में, till then like, share and comment जो आपको चीज नहीं समझ में आई, वो आप comment में बता दे हमें, और अगर आपको कोई भी नहीं की सीखनी है, आप चाहते हैं कि मेरे नहीं वीडियो किस के बारे में हो, किस चीज के बारे में हो, तो वो भी आप हमें comment section में इसे पता सकते हैं, Till then, thank you so much guys, Tata, Allah Hafiz.